हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है Sandeep Gyan यूट्यूब चैनल पे। और आज हम फिर आप सभी के लिए एक लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब Notification लेकर आए हैं। यदि आप भी टेंथ और ट्वेल्थ पास हैं तो इस भर्ती प्रक्रिया के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा जॉब है वो वन विभाग से निकल के आ रहा है। तो वन विभाग में आपको काफ़ी सारी पोस्ट जो है मिल रही है। Forest Guard की वैकेंसी आपको मिलेगी, पोस्ट आपको गैस वर्कर की पोस्ट आपको मिलेगी, IT worker की पोस्ट आपको मिलेगी, यानी कि काफ़ी सारी वैकेंसियों का एक साथ Notification प्रकाशित हुआ है। और वन विभाग की इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन फ्रेंड्स यहाँ पाँचवीं और दसवीं और डिप्लोमा रखा गया है, यानी कि काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ डिप्लोमा लेवल की भी है और काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पाँचवीं और दसवीं पास के लिए भी आपको मिल रही है। और इस भर्ती प्रक्रिया में महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एज अठारह से लेकर पैंतालीस वर्ष के बीच है तो आप इस भर्ती प्रक्रिया के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी कि वन विभाग में अभी जो forest guard, cash worker, IT worker की फॉर्म, जो पोस्टों के लिए फॉर्म कैसे अप्लाई होगा, कहाँ आपको ये फॉर्म जमा करवाना होगा। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना और इस प्रकार की गवर्नमेंट जॉब Notification प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो ये जिला संपर्क कार्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे आपको एक अपडेट मिल जाएगा। चौबीस नवंबर 2021 को ये अपडेट निकल के आ रहा है और इसमें आपको सबसे पहले बताया है वन स्टॉप सेंटर केंद्र हेतु आउटसोर्सिंग के आधार पर की जाएगी पदों की पूर्ति। तो ये वैकेंसी जो कंप्लीट क्वाइट जो आएगी वो आउटसोर्सिंग आधार पर आपको बताई गई है। और इसमें सबसे पहले जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास राजेश कुमार गुप्ता ने बताया कि कार्यालय वन स्टॉप सेंटर सखी के हेतु इन पदों के लिए जो है आवेदन मांगे गए हैं। तो सबसे पहले काफ़ी सारी वैकेंसीज आपको बताई गई है। तो यहाँ सबसे पहले आपको जो कैश वर्कर की वैकेंसीज मिल रही थी, कैश वर्कर, और इसके बाद जो है आपको IT worker, यानी कि IT worker की वैकेंसीज थी। और ये जो सभी की सभी वैकेंसीज है ये डिप्लोमा लेवल की वैकेंसीज आपको मिल रही है। इसमें यदि आपके पास डिप्लोमा है तो अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो तो इसमें आपको जो है तीन वैकेंसीज जो है केस वर्कर की बताई गई है जो महिलाओं के लिए आरक्षित है। और इसके बाद जो है आपको नेक्स्ट है सहायक, बहुउद्देशीय सहायक महिला पुरुष, अधिकतम आपकी उम्र होनी चाहिए पैंतीस वर्ष, योग्यता पाँचवीं पास यदि है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद सुरक्षा कर्मी पुरुष, अधिकतम उम्र पैंतीस वर्ष, योग्यता आपकी दसवीं पास निर्धारित की गई है। उन्होंने बताया कि जिन अभ्यर्थियों के पास अनुभव है वे जो है आवश्यक रूप से अपना अनुभव प्रमाण पत्र भी संलग्न करें। यदि आपके पास अनुभव प्रमाण पत्र है तो आप ज़रूर अप्लाई करें, उन, उन पोस्टों के साथ उनको भी आप अप्लाई करें ताकि आपको नौकरी प्राप्त करने में आसानी हो। अनुभव संबंधी क्षेत्र, क्षेत्र में होना चाहिए, यानी कि अनुभव आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि आप सुरक्षाकर्मी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, यानी कि Forest Guard के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो Forest Guard का ही आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जो है आपको इसमें बताएं, इन पदों पर मानव संसाधन की पूर्ति हेतु आवेदन दिनांक तेईस नवंबर 2021 से तीस नवंबर 2021 तक के जो कार्यालयीन समय है, जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला बाल विकास जिला सिंगरौली के कार्यालय से संबंधित शाखा द्वारा लिया जाएगा। तो इसके लिए आपको अप्लाई कहाँ करना होगा, तो यहाँ देख सकते हो, इसमें आपको एक एड्रेस बताया गया, अभी हम आपको एड्रेस दिखा देते हैं। तो ये इसका एड्रेस आप देख सकते हो, जनसंपर्क विभाग, जनसंपर्क विभाग आपका इसमें बताया गया मध्य प्रदेश और सिंगरौली इसकी ऑफिशियल जो है अपडेट या जो कार्यालय का नाम रहने वाला है, तो यहाँ आप जमा करवा सकते हैं। और सभी राज्यों में काफ़ी सारी वैकेंसी का एक साथ Notification प्रकाशित हुआ था, लेकिन आपके पास जानकारी नहीं पहुँच पाती है। तो ये वैकेंसीज आप देख सकते हो, बहुत अच्छी वैकेंसीज है। जिला स्तर पर आपको जॉब मिल जाएगा, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपकी उम्र सीमा भी आपको अधिकतम बताई गई है और इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी कम बताई गई है, तो इसके लिए जरूर अप्लाई करें और आप भी नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।